हेलो नमस्कार, कैसा है मेरा यूट्यूब परिवार। आज हम लोग बात करेंगे वर्ष 2024 में karja mukti abhiyan एक बार फिर से शुरू होगा। जैसे कि आपको पता है पिछले साल 2023 में लगभग 10,000 से ज़्यादा लोगों को karja mukti abhiyan से सीधे राहत मिली थी। उनके पास पैसे नहीं थे, वो अपने ई एम आईज़ को पे नहीं कर पा रहे थे। बैंक, एनबीएफसी कंपनी लगातार उन्हें परेशान कर रही थी। उनको समझ में नहीं आ रहा था कि अब करे तो करे क्या। एक व्यक्ति जब लोन लेता है, अपने लोन को नहीं दे पाता, तो किस तरह से बैंक, एनबीएफसी कंपनी परेशान करते हैं उनको। बहुत सारे मेरे ऐसे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने बताया कि उनके साथ पास्ट में बहुत ज़्यादा समस्याएं आई है। बैंक, एनबीएफसी कंपनी उन्हें जितना ज़्यादा प्रताड़ित कर रहे थे, क्यों? क्योंकि उन्हें अपने अधिकारों के बारे में पता नहीं था। उनको ये नहीं पता था कि अगर कोई भी व्यक्ति बैंक से लोन लेता है तो वो किसी भी तरह से कानूनन अपराध नहीं है। आपने किसी भी बैंक से लोन लिया किसी भी काम के लिए, अब वो लोन आपसे चुकाया नहीं जा रहा, तो हर चीज़ के लिए एक प्रक्रिया है, हर चीज़ के लिए उसका निवारण है। इसका मतलब ये नहीं होता है कि बैंक, एनबीएफसी कंपनी आपके जीने पर रोक लगा दे। बैंक, एनबीएफसी कंपनी आपको मानसिक रूप से इतना ज़्यादा प्रताड़ित कर दे कि आप एक समय ये सोच लो कि अब जी के क्या फ़ायदा। इसी तरह से वर्ष 2023 में लाखों लोगों के लोन में सेटलमेंट करवाया गया, लाखों लोगों के लोन पे डिस्काउंट्स दिए गए और कई हज़ार लोगों के तो लोन को माफ़ भी कराया गया। ये फ़ायदा आप भी ले सकते हो, आप भी अपने लोन में राहत ले सकते हो। इसके लिए कभी भी एक कस्टमर को सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है, अगर कोई भी व्यक्ति आने वाले समय में अपने लोन में राहत लेना चाहता है। अब बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि सर हमें तो ये भी नहीं पता कि जब हम लोग बैंक से लोन लेते हैं तो क्या उसमें कुछ राहत भी मिलती है। एक बात समझिए, बैंक, एनबीएफसी कंपनी जब लोन देता है तो ये जो पूरा सेटअप होता है कस्टमर के हित के लिए तैयार किया जाता है, जिससे कस्टमर को फ़ायदा हो, कस्टमर अपने आर्थिक रूप से जो समस्याएं हैं उसको दूर कर पाए और बैंक इसमें सहयोग करता है। पर आजकल के जो माहौल चल रहा है उसमें मैंने देखा है कि लोगों को अपने अधिकारों के बारे में पता नहीं होता, जिसके कारण बैंक, एनबीएफसी कंपनी आपको ही, जबकि आप उनके कस्टमर हो, आपको सर्विस देना चाहिए, आपका जो भी हित हो सकता है वो उनको बताना चाहिए, पर आज के डेट में बैंक, एनबीएफसी कंपनी आपको प्रताड़ित करने के अलावा और कोई काम नहीं कर रहा है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जब हम लोग बैंक से लोन लेते हैं तो कुछ डॉक्यूमेंट्स हमारे पास होने चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स की अगर बात करें, अगर कोई भी व्यक्ति लोन ले रहा है, छोटा लोन लीजिए, बड़ा लोन लीजिए, उस लोन के रिगार्डिंग जितने भी चीज़ आप साइन करते हो, जो भी चीज़ आप लेते हो, सबसे पहले पढ़ो क्या वही चीज़ आपको दिया जा रहा है। अगर वो चीज़ आपको दिया जा रहा है तभी जाके लोन लीजिए। अगर उस चीज़ में कहीं भी कमी हो रही है तो उसी समय इनकार कर दीजिए। आप एक गलत प्रोडक्ट देख के लोन ले लेते हो और आपको मिलता कुछ और है। जैसे कि अगर हम लोग कोई भी व्यक्ति अगर लोन लेता है तो उनके पास लोन सैंक्शन लेटर होना चाहिए।
अगर आपके पास लोन सेंशन लेटर है तो वहाँ पर ये चीज़ मेंशन होगा कि आप जो लोन ले रहे हो किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ले रहे हो। क्या बाद में बैंक इसको अगर अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आप पे चार्ज कर रहा है तो आप कम से कम बोल तो पाओगे कि सर इस चीज़ पे तो हमने लिया ही नहीं है। आप अपनी बातों को साबित कैसे करोगे बैंक के सामने? अगर वहाँ पर क्लोजर चार्ज मेंशन है तो अगर आप बीच में, बहुत बार क्या होता है कि हमें लोन नहीं चलाना होता, सेटलमेंट करवाना होता है, क्लोज करवाना होता है, तो वहाँ पे क्लोजर चार्ज लिखा होता है। अगर बाद में अगर आपके पास सेंशन लेटर ही नहीं होगा तो बैंक बोलेगा कि हमारे बैंक के पॉलिसी में है कि हम इतना परसेंट चार्ज करते हैं। कैसे इनकार करोगे आप? आपके पास लेटर नहीं है। और दूसरी चीज़, कभी भी बैंक आपके जो भी लोन दे रहा है, छोटा बड़ा, उसमें इंश्योरेंस करता है। अब इंश्योरेंस का चक्कर क्या होता है कि बैंक इसको कवर करता है अपना छोटे से छोटे लोन को, बड़े से बड़े लोन को। अगर किसी भी कारणवश वो लोन रिकवर नहीं कर पाता, उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, तो बैंक को पैसे आएंगे कहाँ से? इंश्योरेंस कंपनी वाला उसको देगा ही नहीं। और सबसे हैरानी की बात क्या है कि कस्टमर को पता भी नहीं होता कि उनको क्या-क्या फ़ायदे मिले होते हैं। ये सिर्फ सिक्योर लोन की मैं बात नहीं कर रहा, अनसिक्योर लोन, छोटे-छोटे लोन्स में, सारे लोन में ये फैसिलिटी अवेलेबल होता है। सिक्योर लोन के बारे में तो हालांकि सब कोई जानते हैं क्योंकि बड़ा लोन है, पर बहुत बार छोटे लोन में भी क्लेम नहीं कर पाते। इसका सबसे बड़ा कारण क्या होता है कि जो बैंक आपका इंश्योरेंस कर रहा है वही बैंक आपको लोन भी दे रहा है। जब क्लेम की बात आएगी तो एक बैंक अपने ही कस्टमर को माने एक पॉकेट से निकाल के दूसरे पॉकेट में पैसे डालने वाली बात हो जाती है। तो बैंक कभी भी नहीं चाहता कि आपको इंश्योरेंस का क्लेम मिले। अब क्लेम मिलेगा नहीं तो आप लोग करोगे क्या? तो सबसे पहले आपका जो बॉन्ड्स है वो आपके पास होने चाहिए। अगर उसका पॉलिसी आपको पसंद नहीं है तो जिस दिन आपको बॉन्ड्स मिले उसके 15 दिन तक आप उस इंश्योरेंस को रिजेक्ट करा सकते हो, उसको डिसमिस करवा सकते हो, उसको हटवा सकते हो अपने लोन पे से, और जो भी प्रीमियम लिया गया है और जो भी आप पे कर चुके उसको भी बैंक को रिफंड करना पड़ेगा। अगर उस पॉलिसी में अगर सारे कुछ अच्छे लग रहे हैं आपको तो सब कुछ समझने के बाद ही उसका प्रीमियम दे, ना कि सिर्फ आपने ले लिया है तो अब हमें रखना पड़ेगा, ऐसा कोई बात नहीं है। इस बात को ध्यान दें। और बहुत बारी क्या होता है कि बहुत बार व्यक्ति इस दुनिया में नहीं रहते, कोविड के कारण नुकसान हुआ है, तो ऐसे किसान हुए, इन सब के लोन को माफ़ भी कराया जाता है। सरकार भी समय-समय पर सामने आके सब्सिडी देती है, सरकार भी समय-समय पे आके किसान हुए ऐसे व्यक्ति को छूट देती है, पर इसकी जानकारी किसी कस्टमर को नहीं है। अब कस्टमर अपना फ़ायदा तब निकाल सके ना जब कस्टमर को पता भी हो कि ये सब चीज़ होते हैं। कस्टमर तो बैठा हुआ है कि चलो जो मिल जाए अच्छा, क्यों?
जब गवर्नमेंट आपको कोई चीज़ प्रोवाइड कर रहा है, फैसिलिटी दे रहा है, तो क्यों वाली तो बात नहीं है। अगर इस दुनिया में जिस व्यक्ति ने लोन लिया है वो नहीं है, उनका भी लोन माफ़ होता है। अगर कोविड के कारण आपका बिजनेस ठप हो गया है तो यहाँ पर भी बैंक्रप्सी फाइल करके ये सब लोन माफ़ होता है। अगर किसान है अपने पैसे को नहीं दे पाता तो सरकार अलग-अलग ढंग टाइम पे अलग-अलग स्कीम निकालते हैं, उनके भी लोन को माफ़ होता है। पर ये सारी चीज़ें किसी कस्टमर को पता ही नहीं है। अगर पता है तो उसे क्लेम करना नहीं आता, अगर वो क्लेम करता है तो बैंक उसे कुछ भी समझा दे रहा है। और यहाँ पर सबसे पहले एक चीज़ समझिए, हर चीज़ वकील से नहीं, इस सरकार ने, इस बैंकिंग सिस्टम ने इतना अच्छा फैसिलिटीज़ है कि आप चाहो तो अपने हक के लिए आप खुद भी लड़ सकते हो। बैंक से सेटलमेंट करना है, लोक अदालत लगता है, जहां पर एक रुपए भी नहीं देने हैं, आप अपने बातों को खुद रख सकते हो। कोई भी बैंक, एनबीएफसी कंपनी अगर आपको गलत ढंग से पैसे चार्ज कर रहा है, गलत ढंग से पैसे ले रहा है, और आप जान रहे हो कि ये जो पॉलिसी है, इस तरह से जो पैसे लिए जा रहे हैं ये गलत है, आप उनकी शिकायत कर सकते हो और 30 दिनों के अंदर में आपको इसका पूरा हल के साथ निपटारा मिलेगा, ताकि आप बैंक, एनबीएफसी कंपनी की जो चल रही मनमानी है इसको भी आप रोक सकते हो। पर ये सब चीज़ें आप कब कर पाओगे? जब आपको आपके अधिकारों के बारे में पता होगा। तो karja mukti abhiyan 2024 में एक बार फिर शुरुआत हुई है, जहां पे लाखों लोग अपने लोन के बारे में जानेंगे, लोन के बारे में अवेयर होंगे और जहां पे वो अपने लोन का एक बड़ा हिस्सा माफ़ करा सकते हैं। और कई बार लोगों के साथ जो ऐसी घटनाएं हो जाती है जहां पे अब इस हालात में नहीं है कि वो अपने लोन को पे कर सके, तो उनके लोन को माफ़ भी कराया जाता है। हर लोन के छोटे बड़े अपडेट्स जानकारी के लिए अब हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपके कोई भी सवाल हो कमेंट कर दीजिएगा। पर्सनली बात करना चाहते हैं स्क्रीन पे नंबर है, अपने टाइम को बुक करा लीजिएगा, हम आपसे पर्सनली बात करेंगे। हम आपके केस के बारे में पर्सनली आपको बताएंगे कि इसमें क्या-क्या हो सकता है और कितना डिस्काउंट्स आपको मिल सकता है, इसमें आगे आपको क्या करना चाहिए ताकि आप बैंक के शिकंजे में ना फंसो। जय हिंद, वंदे मातरम।